दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं RCN टुडे। आप सभी का RCN news today channel पर हार्दिक स्वागत है। आपका अपना चैनल है। इस चैनल के माध्यम से जो भी जानकारी आपको दी जाती है वह पूर्णतः सही और सटीक होती है, इसलिए आप इस चैनल से जुड़ सकते हैं जिससे आपको सही सटीक जानकारी मिल सके। जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर सेट करें, जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए, वीडियो को आप सबसे पहले देख पाएँ। दस बड़ी खबरों को सुनने से पहले आप सभी के लिए एक महत्वपूर्ण सूचना। अगर आप UPSSSC PET परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, पीईटी परीक्षा को क्वालिफाई करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपके नंबर इंक्रीज हो जाएं, तो मैं गारंटी के साथ कहता हूं कि आपके नंबर इंक्रीज हो जाएंगे, कम नहीं दस से पंद्रह नंबर इंक्रीज होंगे। और दस से पंद्रह नंबर की वैल्यू क्या होती है आप सभी को पता होगा। इसलिए मैं आपसे कहता हूँ और बार बार समझाता हूँ कि देखिए, सिलेबस के अनुसार आपको तैयारी करनी चाहिए, एनसीईआरटी के बुक का अध्ययन करना चाहिए, लूसेंट से भी आपको पढ़ाई करनी चाहिए। तो एनसीईआरटी का बुक कक्षा आठ से लेकर बारह सिलेबस के अनुसार लूसेंट आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। साथ साथ अगर आप टेक्स्ट बुक का टेस्ट सीरीज परचेज कर लेते हैं एक साल के लिए, अट्ठारह महीने के लाइफ टाइम के लिए, और ज़्यादा पैसा नहीं लगेगा, पाँच छः सौ रुपये में आपको अट्ठारह महीने की वैलिडिटी मिलती है। आप अट्ठारह महीने तक जमकर तैयारी कर सकते हैं। तो अभी आप इसे परचेज कर लें, क्योंकि इससे आपके नंबर इंक्रीज होंगे, आपको mock test देने का मौका मिलेगा, आप अपने आप को इम्प्रूव कर सकते हैं, आप देख सकते हैं आप कितने पानी में हैं, आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, उसी अनुसार आपको एनसीईआरटी पढ़नी है, उसी अनुसार आपको जो है लूसेंट पढ़ना है। तो आपको पहले पकड़ बनाना है, बेसिक चीज़ों के बारे में जानकारी होनी चाहिए। तो अभी जाकर टेक्स्ट बुक का टेस्ट सीरीज परचेज कर लें, क्योंकि इससे अच्छा मौका नहीं मिलेगा। अब तक जो स्टूडेंट इनरोल्ड हैं वह है दो लाख चौरानवे हज़ार चार सौ सत्तर, यानी कि नंबर ऑफ स्टूडेंट इनरोल्ड दो लाख चौरानवे हज़ार चार सौ सत्तर, टोटल टेस्ट एक सौ सतहत्तर है, फ्री टेस्ट ग्यारह है। आपके जहन में सवाल होगा एक सौ सतहत्तर ही केवल टेस्ट है, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ इसे और इंक्रीज किया जाएगा, इसे और बढ़ाया जाएगा। इंक्रीज योर सिलेक्शन रेट के संबंध में जो बताया गया है fifty percent with text book pass. अगर आपको छूट चाहिए तो इसका भी अवसर आपके पास है। आप RCN Coupon Code का यूज करके दस परसेंट का डिस्काउंट पा सकते हैं, यानी कि अगर तीन सौ निन्यानवे रुपये का है तो उसमें आपको दस परसेंट डिस्काउंट मिलेगा, तो तीन सौ साठ रुपये मिलेगा। तो आपका बचत भी है, बेहतर तैयारी भी है और आपके नंबर भी इंक्रीज हो रहे हैं, तो इससे अच्छा मौका नहीं मिलेगा। परचेज करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हूँ, उस लिंक पर क्लिक करके इसे परचेज कर सकते हैं। अभी जाइए, देर मत करिए। पहली खबर है रेलवे ग्रुप डी की परीक्षा को लेकर। रेलवे ग्रुप डी की परीक्षा में सफलता कैसे पाएँ, कई विशेषज्ञों की राय सामने आई है और मैं आपको बताना चाहता हूं, सिलेबस को देखकर अभ्यर्थी उलझ गए हैं। विशेषज्ञों की सलाह है कि प्रैक्टिस सेट का लगातार अभ्यास करें। अभ्यर्थी परीक्षा सत्रह अगस्त को प्रस्तावित है, इसलिए मैं कह रहा हूं कि टेक्स्ट बुक का टेस्ट सीरीज परचेज कर लें, क्योंकि उसमें जो है आपको रेलवे ग्रुप डी परीक्षा से संबंधित पूरा टेस्ट सीरीज, mock test देने का मौका मिलता है, टेस्ट सीरीज आपको मिलेगा, आप समझ पाएंगे कि सिलेबस क्या है, किस आधार पर प्रश्न पूछे जाएंगे, उस अनुसार जो है आप किताबों से भी तैयारी कर सकते हैं। जब तक आपको बेसिक मालूम नहीं होगा, बेसिक जानकारी नहीं होगी और सिलेबस का ज्ञान नहीं होगा, कहाँ से क्या पढ़ें, आप किताब पढ़ते रहेंगे तो जीवन में परीक्षा नहीं पास कर पाएंगे। सिलेबस इसीलिए बनाया जाता है कि आपको इतना ही पढ़ना है, इससे ज़्यादा नहीं पढ़ना है। तो अगर आप तरक्की चाहते हो, नौकरी चाहते हो, तो अभी जो है टेक्स्ट बुक के टेस्ट सीरीज को परचेज कर लो, एन सी ई आर टी से तैयारी करो, लूसेंट से तैयारी करो, आपकी तैयारी बहुत ही बेहतर हो जाएगी, आपको ज्ञान हो जाएगा, इंप्रूव होंगे आप, तो आपका सिलेक्शन होने के चांस बढ़ जाएंगे। मैं आपसे बताना चाहता हूँ कि आपको किस पर फोकस करना चाहिए परीक्षा में सफलता के लिए। अगर आप ग्रुप डी की परीक्षा देने जा रहे हैं तो उसमें सफल होने के लिए आपको किस पर फोकस करना चाहिए। ये परीक्षा में निगेटिव मार्किंग भी है, ऐसा आप लोगों को मालूम होगा। परीक्षा के लिए सही और सुनियोजित तरीके से तैयारी करें। गणित, रीजनिंग, सामान्य विज्ञान पर फोकस करें। करंट अफेयर्स के लिए समाचार पत्रों को नियमित रूप से पढ़ें। अब आपके जहन में सवाल होगा करंट अफेयर्स कब तक पूछे जाएंगे, तो दिसंबर 2021 से लेकर आज जुलाई लास्ट तक आप करंट अफेयर्स पढ़ लें, गारंटेड है कि आपका सिलेक्शन होना तय है, गारंटेड है, गारंटी लेता हूँ, सिलेक्शन होना तय है, आपके नंबर इंक्रीज हो जाएंगे। आप जैसे कई अभ्यर्थी होंगे, कई स्टूडेंट होंगे जो दिन रात पढ़ाई कर रहे होंगे, तो आपको उनसे बेहतर होने के लिए थोड़ा समय देना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा। लेकिन हाँ, अगर आप गणित, रीजनिंग, सामान्य विज्ञान पर फोकस करते हैं, करंट अफेयर्स का अध्ययन करते हैं, रेगुलर समाचार पत्र को पढ़ते हैं और दिसंबर 2021 से लेकर 2022 जुलाई तक आप करंट अफेयर्स को पढ़ लेते हैं तो गारंटेड है आपके नंबर भी इंक्रीज होंगे और आपका सिलेक्शन भी होगा। एक और महत्वपूर्ण जानकारी दे दूं बेरोजगारी को लेकर। जून में 1.3 करोड़ लोग हुए बेरोजगार, शहरों के मुकाबले गांव में ज़्यादा है असर। जो सी एम आई ई ई की रिपोर्ट है, मैं आपको बताना चाहता हूँ, माफ़ी चाहता हूँ, सी एम आई ई के आंकड़े जो बताते हैं, श्रम बल में काम करने वालों की संख्या घटकर उनतालीस करोड़ रह गई है। यानी कि जून में 1.3 करोड़ लोग हुए बेरोजगार, जो डाटा सामने आया है वह ग्रामीण क्षेत्र का सबसे बुरा हाल है। हरियाणा की अगर हम बात करें तो 30.6%, राजस्थान की बात करें तो 29.8%, असम की बात करें तो 17.2%, जम्मू कश्मीर की बात करें तो 2%, बिहार की बात करें 14%, सिक्किम की बात करें तो 12.7%, झारखंड की बात करें तो 12.2%, दिल्ली की बात करें 10.3%, हिमाचल की बात करें 10.3%, त्रिपुरा की अगर बात करें तो 9.4%। मैं टॉप टेन की बात बता रहा हूँ। हरियाणा में बीजेपी की सरकार, आपको भली भांति मालूम होगा, 30.6% बेरोजगारी है, 30.6%। अब इसे कैसे कम किया जाए यह समझ में नहीं आ रहा है, मैं आपको बताना चाहता हूँ। 7.8% पहुंच गई बेरोजगारी दर, मई में 7.12 थी। तो बेरोजगारी दर में कमी आई है, लेकिन इतनी कमी नहीं आई है कि सभी लोग खुशहाल हो सकें और रोज़गार मिल सके। तो रोज़गार को कैसे बढ़ाया जाए इसके बारे में सरकार को सोचना चाहिए।
अगली अपडेट है असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती को लेकर। जैसा कि चैनल के माध्यम से आपको बताया गया कि असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती का विज्ञापन जल्द आने वाला है, इसी महीने बैठक होने वाली है। उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग के नवनियुक्त सचिव दयानंद प्रसाद ने कहा कि बोर्ड की मंजूरी के बाद अशासकीय सहायता प्राप्त महाविद्यालयों में असिस्टेंट प्रोफेसर के नौ सौ सत्तर पदों के लिए भर्ती का विज्ञापन जारी किया जाएगा। इसके लिए उच्च शिक्षा निदेशालय से अधियाचन पहले ही मिल चुका है। यह बातें उन्होंने पदभार संभालने के बाद अनौपचारिक बातचीत में बताई है। आयोग में अभी विज्ञापन संख्या 50 के तहत सैंतालीस विषयों में 2002 पदों के लिए भर्ती चल रही है। अब विज्ञापन कब आएगा तो अगस्त सितंबर तक आपको किसी भी हाल में, किसी, मैं अधिकतम बता रहा हूं आपको, जो मैं बताऊंगा वो अधिकतम बताऊंगा, आपका विज्ञापन उतने समय तक किसी भी हाल में आ जाएगा। तो अगस्त सितंबर तक किसी भी हाल में आपको असिस्टेंट प्रोफेसर के 917 पदों भर्ती का विज्ञापन देखने को मिलेगा, किसी भी हाल में, किसी भी हाल में। तो इसलिए आप तैयारी में लग जाइए। एक और महत्वपूर्ण जानकारी दे दूं अनुदेशक भर्ती घोटाले के बारे में। अनुदेशक भर्ती घोटाले की जांच सीबीआई को सौंपने की याचिका जवाब तलब। मैं आपको बताना चाहता हूं, इलाहाबाद हाईकोर्ट ने 2014 की आईटीआई अनुदेशक भर्ती घोटाले की सतर्कता विभाग में पाँच वर्षों से लटकी जांच केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी कि सीबीआई को स्थानांतरित करने की मांग में दाखिल याचिका पर राज्य सरकार और विपक्षियों से छः हफ्ते में जवाब मांगा है। यह आदेश न्यायमूर्ति विवेक वर्मा ने अरविंद कुमार, रविंद्र व हरिओम की याचिका की सुनवाई करते हुए दिया है। सवाल है जवाब कब तक आया, तो जवाब आने में थोड़ा समय लगेगा, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं कि पीठ को बताया गया है कि दो हज़ार चार सौ अट्ठानवे अनुदेशकों की पद पर समाजवादी पार्टी सरकार के समय विज्ञप्ति जारी की गई थी। भर्ती में भारी अनियमितता के आरोपों की जांच सतर्कता विभाग को सौंपी गई थी। अब तक सत्तावन अधिकारी व अन्य के बयान दर्ज किए जा चुके हैं। याचीगण का कहना है कि घोटाले में शीर्ष अधिकारियों की संलिप्तता है, इसलिए जांच पूरी नहीं हो पा रही है। ऐसे में सीबीआई जांच कराई जाए। तो क्या सीबीआई जांच होगी या तो सरकार के ऊपर निर्भर करता, सरकार के द्वारा इस पर क्या जवाब दिया जाता है या देखने वाली बात होगी। कोई अपडेट होगी तो मैं आपको अवश्य दूंगा। अगली अपडेट है यूपी बोर्ड परीक्षा के अंकपत्र और प्रमाण पत्र के वितरण को लेकर। मैं आपको बताना चाहता हूँ, उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी कि यूपी बोर्ड की हाई स्कूल और इंटरमीडिएट परीक्षार्थियों को परीक्षा परीक्षा वर्ष 2022 की परीक्षा के अंक पत्र उपलब्ध कराने के निर्देश सचिव दिव्यकांत शुक्ल ने दिए हैं। उन्होंने कहा है कि जिन क्षेत्रीय सचिवों ने अभी अंक पत्र विद्यालयों को नहीं भेजे हैं वह अविलंब भेजकर परीक्षार्थियों को वितरित कराएं। तो मैं आपको बताना चाहता हूं, कई स्कूलों पर अंक पत्र पहुंच गए हैं। हाई स्कूल और इंटरमीडिएट के अंक पत्र कई स्कूलों पर पहुंच गए हैं, कई स्कूलों पर नहीं पहुंचे हैं। एक और महत्वपूर्ण जानकारी मैं आपको देना चाहता हूं, अगर आपके अंक पत्र में कोई त्रुटि है, जैसे नंबर को लेकर, रोल नंबर को लेकर, डेट ऑफ बर्थ को लेकर, आपके नाम, पिताजी के नाम, माताजी के नाम में कोई त्रुटि है, तो आप स्कूल के प्रधानाचार्य से कहकर उसमें संशोधन करवा सकते हैं। फ्री में संशोधन होगा, एक रुपये नहीं लगेंगे। लेकिन अगर आप एक वर्ष बाद कराते हैं, छः महीने बाद कराते हैं, तो आपको पैसा भी पेड करना पड़ेगा, समय भी लगेगा, आपका संशोधन होने में काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। इसलिए अगर कोई त्रुटि होती है मार्कशीट लीजिए, अगर कोई त्रुटि लगती तो एप्लीकेशन बनाकर वहाँ पर तुरंत जमा कर दीजिए, आपका दूसरा मार्कशीट आ जाएगा।
अगली अपडेट है डीएलएड 2022 को लेकर। मेरे द्वारा आपको बताया गया था, जिस दिन आपको समाचार पत्र में पढ़ने को मिला था कि सैंतालीस हज़ार केवल आवेदन हुए हैं, उसी दिन मेरे द्वारा आपसे कहा गया था कि आवेदन कम हुए हैं और जो पीएनपी में चर्चा चल रही है, एक प्रस्ताव तैयार किया जा रहा है कि आवेदन की अंतिम तिथि बढ़ाने को लेकर। आवेदन की अंतिम तिथि बढ़ेगी, उसके बाद फाइनल डाटा तैयार होगा। वैसे मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि 60 से 70 फीसदी सीटें खाली रह जाएंगी मेरी जानकारी के अनुसार। तो आवेदन की अंतिम तिथि जो बढ़ाने का प्रस्ताव है उस पर मोहर लग जाएगी, उसमें डिनाई नहीं किया जाएगा और आवेदन की अंतिम तिथि बढ़ेगी। आवेदन की अंतिम तिथि बढ़ने के बाद कितने आवेदन होते हैं या देखने वाली बात होगी। वैसे पंद्रह दिन बढ़ाने की बात चल रही है। अभी की जानकारी के अनुसार पचहत्तर हज़ार अभ्यर्थियों ने अब तक पंजीकरण कराया है। यह संख्या अधिकतम अस्सी हज़ार से एक लाख हो सकती है, इसकी उम्मीद जताई जा रही है। अगली अपडेट है, पहले बैच में बीस प्रतिशत महिलाओं की भर्ती करेगी नौसेना। अब तक कितने आवेदन हुए हैं इसके संबंध में टेलीग्राम पर इस चैनल के माध्यम से पल पल की जानकारी दी गई है, आप वहां पर देख सकते हैं। आवेदन की अंतिम तिथि एक दिन पहले यानी शाम से लेकर और आवेदन की अंतिम तिथि तक जमकर आवेदन हुए। इतने आवेदन हो गए कि संख्या जो है सात लाख उनचास हज़ार आठ सौ निन्यानवे हो गई है। टेलीग्राम पर देखेंगे पूरा डाटा मेरे द्वारा आपको बताया गया है। तो जो नौसेना में भर्ती होने जा रही है अग्निवीरों की, उसमें महिलाओं को प्राथमिकता दी जा रही है। नौसेना में अग्निवीरों की भर्ती के पहले बैच में बीस प्रतिशत सीटों पर महिलाओं की भर्ती की जाएगी। इतना ही नहीं, अग्निवीर के तौर पर भर्ती की गई महिलाओं को नौसेना अपने युद्ध युद्धक जहाज और पनडुब्बी से लेकर कई अन्य ब्रांचों में तैनात भी करेगा। तो अब तक की सबसे बड़ी खबर breakingnews है। एक और महत्वपूर्ण जानकारी दे दूं बीएड प्रवेश परीक्षा को लेकर। बीएड प्रवेश परीक्षा की कड़ी सुरक्षा में आज होगा परीक्षा। बातों को समझिएगा, कड़ी सुरक्षा जिससे पेपर लीक की घटनाएं सामने आए, धांधली की घटनाएं सामने न आए। लखनऊ विश्वविद्यालय ने बीएड की संयुक्त प्रवेश परीक्षा के लिए सभी तैयारियां पूरी कर ली हैं। परीक्षा के संयोजक प्रोफेसर आरबी सिंह और प्रोफेसर राकेश द्विवेदी ने मंगलवार की दोपहर तैयारियों को लेकर अंतिम बैठक की। शाम को भी अपर मुख्य सचिव की अध्यक्षता में बैठक हुई। प्रवेश परीक्षा बुधवार को लखनऊ की इकसठ, सीतापुर एवं रायबरेली के अठारह अठारह, हरदोई और लखीमपुर के तेरह तेरह केंद्रों पर दो पालियों में कंडक्ट कराई जाएगी। तो परीक्षा को सुचारू ढंग से संपन्न कराने के लिए सरकार के द्वारा और लखनऊ विश्वविद्यालय के द्वारा काफ़ी मशक्क़त की गई है, काफ़ी व्यवस्थाएं बढ़ाई गई हैं, जिससे परीक्षा में किसी प्रकार की कोई कमी देखने को ना मिले। अगली अपडेट है एलटी शिक्षक भर्ती को लेकर। एलटी शिक्षक भर्ती के संबंध में इस चैनल के माध्यम से बहुत पहले बताया गया है कि एलटी शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी होगा। टेलीग्राम पर भी इस चैनल के माध्यम से जानकारी दी गई है कि पाँच हज़ार से अधिक पदों का अधियाचन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को प्राप्त हो हो सकता है।
अब Lt Grade शिक्षक भर्ती जो है दो चरणों में होगी। साथ में आपको बताना चाहता हूँ जिस तरह से पीसीएस में होता है प्री और मेंस, Lt Grade शिक्षक भर्ती में कराने की तैयारी चल रही है। इससे परीक्षा टफ हो जाएगा। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि राजकीय विद्यालय में Lt Grade भर्ती अब दो चरणों में होगी। ठीक वैसे जैसे पीसीएस में होती है, पहले प्रारंभिक परीक्षा कराई जाएगी, इसमें सफल अभ्यर्थी मुख्य परीक्षा में शामिल होंगे। भर्ती परीक्षा में पारदर्शिता लाने के लिए उद्देश्य से उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा यह कदम उठाया गया है। मैं आपको बताना चाहता हूँ, माध्यमिक शिक्षा विभाग से आयोग को सहायक अध्यापकों के पाँच हज़ार से अधिक रिक्त पदों की सूचना मिली है, लेकिन अधियाचन प्राप्त नहीं हुए हैं। बात समझिएगा, अधियाचन कितने प्राप्त हुए हैं टेलीग्राम पर बता चुका हूँ। सूचना मिली है लेकिन अधियाचन प्राप्त नहीं हुए हैं। अब विज्ञापन कब तक आएगा आपके जहन में यह भी सवाल है, तो मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ विज्ञापन के लिए थोड़ा आपको वेट करना पड़ेगा। अभी इस महीने अहम बैठक होने वाली किसी भ-, कई भर्तियों पर और कई भर्ती परीक्षा परिणाम पर। और जो बताया जाता है कि पीसीएस का परिणाम आ जाएगा, परसों आ जाएगा, नरसों आ जाएगा तैयार। भैया पीसीएस का परिणाम अभी तक तैयार नहीं हुआ है। हाँ, एक से दो दिन में तैयार हो जाएगा। एक से दो दिन में पीसीएस का परिणाम फाइनली तैयार हो जाएगा। उसके बाद आपको उसका परिणाम देखने को मिलेगा। कब मिलेगा? बैठक के बाद। उम्मीद है कि एक से दो दिन में तैयार हो जाए। अब कोई भी संगति आ जाए, कोई कमी आ जाए तो हो सकता है रुक जाए। Lt Grade शिक्षक भर्ती आपको अगस्त सितंबर तक किसी भी हाल में देखने को मिलेगी। साथ साथ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के माध्यम से पीसीएस जे की वैकेंसी भी आने वाली है। कई भर्तियों पर काम चल रहा है और कई भर्ती परीक्षा परिणाम पर भी काम चल रहा है, तो घबराने की आवश्यकता नहीं है। तो आप थोड़ा वेट कर लीजिए, आपको कोई अपडेट होगी तो मैं आप तक पहुंचा दूंगा। इसलिए आप इस चैनल से जुड़ जाएं। टेलीग्राम पर फटाफट न्यूज़ देता रहता हूं। सबसे पहले सही और सटीक जानकारी के लिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन दबाना, ऑल पर सेट करना मत भूलें। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।